हाथों, पैरों या शरीर के किसी भी अंग में बढ़ी हुई हड्डी जो है, जिसे हम ऑस्टियोफाइट्स कहते हैं, जनरली ये जहाँ जॉइंट होता है उस जॉइंट पे हड्डियाँ जो है वो बढ़ती है। जैसे ये थंब के जॉइंट इस कलाई के जॉइंट से जहाँ मैच हो रहे हैं वहाँ की हड्डी बढ़ेगी। ये एल्बो जॉइंट होती है, यहाँ की हड्डियाँ बढ़ती है। ये आपके शोल्डर प्लेट जब यहाँ पे आते हैं शोल्डर के जॉइंट्स, यहाँ की हड्डियाँ बढ़ती है। अगर हम पैर की बात करें तो पैरों के जैसे जनरली आप उंगलियों की हड्डियाँ बढ़ती है, या फिर इस पार्ट की उंगली बढ़ती है, या फिर ये एड़ी की हड्डियाँ बढ़ती है। एड़ी की हड्डियाँ बढ़ना जो है वो सबसे ज़्यादा खतरनाक और सबसे ज़्यादा पेनफुल होता है। बट समटाइम्स 90% केसेस में अगर हाथ या पैर या कंधे की केहनी की हड्डियाँ अगर बढ़ गई है तो वो पेनफुल तब तक नहीं होती जब तक उसने एक लिमिट क्रॉस नहीं कर दी, यानी वो अपने आसपास के टिश्यूज़ और नसों को दबाना शुरू नहीं कर दिया हो, जब तक वो पेनफुल नहीं होता। तो इसके साइड इफेक्ट क्या होता है, अगर वो पेन नहीं भी कर रहा है तो नसों पे दबाव आने की वजह से क्या होता है, सुन्नपन, जिस एरिया में भी हड्डी बढ़ी है उस पार्ट के एरिया को वो सुन्न करना शुरू कर देती है, यानी ब्लड के फ्लो को डिस्टर्ब करना शुरू कर देती है। तो वहाँ पे नंबनेस आने लगती है, हाथ में स्टिफनेस आने लगती है, काम जो है वो प्रॉपर नहीं होता, जो मूवमेंट होती है वो ऑलमोस्ट धीरे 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 खत्म होनी शुरू हो जाती है। और वो लास्ट की स्टेज जो आती है तब वो पेनफुल होती है, उस केस में आपको थेरेपी की रिक्वायरमेंट हो जाती है। तो अपनी चीज़ों को पहले ही समझ जाएं और थोड़े बहुत एक्सरसाइज अगर स्टार्टिंग में ही हम कर लेंगे तो वो ठीक हो जाती है। अगर एड़ी की हड्डियां बढ़ जाती है, एड़ी की हड्डियां जिसको हम स्पर कहते हैं, ऑस्टियोफाइट्स के नाम से जनरली ये नाम से जाना जाता है, इसमें क्या होता है, सुबह उठते ही अगर हम जमीन पे पैर रखें तो इतना ज़्यादा पेनफुल होता है कि चलना फिरना मुश्किल हो जाता है। ये सबसे खतरनाक स्थिति होती है। पैरों में हड्डियां अगर बढ़ गई है किसी भी पार्ट में, चाहे वो उंगलियों की हो चाहे आपकी इसकी हो, आप हमेशा अच्छी कंपनी के ब्रांडेड जूते पहने, क्योंकि जूतों के अच्छे पहनने से आपकी बॉडी को, आपके पैरों को प्रॉपर शेप मिलती है, तभी आपकी जो प्रॉब्लम है वो दूर हो पाती है। अदरवाइज ये लोकल का पहनने या फिर चप्पलों का ज़्यादा इस्तेमाल, अगर बढ़ी हुई हड्डियां तो आपको ज़्यादा परेशान करेंगी। तो करना क्या है, आपने इनिशियल स्टेज में अगर आपके हड्डियां बढ़ी हुई कहीं नहीं दिख रही है और आपको हाथ पैरों में झुनझुनाहट आ रही है या फिर आपके नंबनेस आने शुरू हो गई है, तो आप ये मत सोचिए कि आपके हमेशा नर्व्स की ही प्रॉब्लम है, वो हड्डियों के बढ़ने का भी एक संकेत है। तो आप उस समय क्या करेंगे, आप हल्के से ऑयल की मसाज देकर, उंगलियों को मूव कराकर आप उसको गर्म पानी में हाथों को डीप करेंगे। अब क्या है, आपको एक्सरसाइज जो करनी है वो ये वाली करनी है, टाइटली बंद करना है, टाइटली खोलना है, झटके देने हैं, यानी हमने जब बंद किया इसको झटके के साथ खोलना होता है ताकि पूरे जॉइंट्स को जो है वो एक वाइब्रेशन मिले। तो वाइब्रेशन के तरीके और भी अलग-अलग हैं। अब हम थेरेपी की बात करते हैं तो ऐसे केस में जब हम थेरेपी करेंगे तो थेरेपी के लिए अगर हमने इसको मसाज दे दिया, मसाज का टेक्निक ये है कि इस बोन को धीरे-धीरे नीचे की तरफ प्रेस करते हुए, प्रेशर देते हुए आपको इसकी मसाज देनी होती है ताकि ये जो ग्रोथ है वो ग्रोथ जो है डिक्रीज होता चला जाए और हड्डी अपने पुराने पोजीशन में कोशिश नहीं करेगी आने की, बट जहाँ तक है वो वहाँ रुक जाएगी। अदरवाइज मैक्सिमम ग्रोथ होने पर आपकी फिजियोथेरेपी में भी फिर इलाज नहीं हो पाएगा, फिर आपको सर्जरी में अल्टीमेटली जाना पड़ता है, जो कि ये समस्या का समाधान नहीं है, क्योंकि ये एक जगह से आपने सर्जरी कराएंगे वो दूसरी जगह रीग्रोथ करेगा। तो कारण क्या है? कारण ये है कि आपके जॉइंट्स में एक्सेस कैल्शियम की जब जमाव जमावड़ा होता है तब भी ये ऑस्टियोफाइट्स की स्थिति बनती है, या आपने बहुत ज़्यादा चोट खा लिया है, बार बार अगर आप एक ही जगह पे गिरते पड़ते रहे हैं तो भी आपके ये प्रॉब्लम जो है वो बन जाती है। अब हमने थेरेपी में ये ये क्या यूज़ किया, तो हमने ये जड़ी बूटी जो है उसके स्टिक होते हैं जिसको हम जला लेते हैं, इसके फ्यूम्स जो हैं, जो धुआं है वो एक आयुर्वेदिक इफेक्ट दिखाता है और जो हीट है उसकी वो गर्माहट देता है। तो नसें जो इस बढ़ी हुई हड्डी की वजह से दब रही है वो खुलने का काम करती है और इस जड़ी बूटियों से उसको पेन में रिलैक्सेशन मिलता है, इन्फ्लामेशन में रिलैक्सेशन मिलता है। तो धीरे धीरे आपकी मूवमेंट जो आपकी स्टिफनेस जो है वो ऑटोमेटिकली ख़त्म होती चली जाएगी और आप फिट होते चले जाएंगे। तो मैं leena shrigyan, alternative therapy expert, नई दिल्ली से, मुझसे मिलने के लिए karnal plus के नंबर पे संपर्क करें। Thank you.